हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं जितेंद्र अजमेरा The Crazy Programmers की तरफ से। आज वाले वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए हैं process synchronization. Process synchronization operating system का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। एक्चुअली में क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जब भी देखिए हम कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम ही वो सबसे मेन सॉफ्टवेयर होता है, वो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो कि सब कुछ कंट्रोल करता है, सारे हार्डवेयर को, कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल सारे सिस्टम सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को, ठीक है। और सबसे कमाल की बात यह होती है कि हमें लगता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम तो चल रहा है, लेकिन कभी आपने सोचा ऑपरेटिंग सिस्टम भी एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो कि हमारी जो सेकेंडरी स्टोरेज होती है वहाँ जो है स्टोर रहता है। तो जब भी हम सिस्टम को ऑन करते हैं तो बूटिंग प्रोसेस होता है, तो उसमें होता क्या है, एक्चुअली हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उससे हार्ड डिस्क से निकाल करके प्राइमरी मेमोरी के पास भेज दिया जाता है, यानी कि रैम के पास। एंड then यहाँ से ऑपरेटिंग सिस्टम भी कंटिन्यूटी में एग्जीक्यूट होता रहता है। जब तक आपका कंप्यूटर चल रहा है तब तक ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रोग्राम खुद भी हर सेकेंड एग्जीक्यूट हो रहा है। इसीलिए आप कभी भी देखिएगा आइडल कंडीशन में भी आपको आपकी जो रैम है, प्राइमरी मेमोरी जो है, वो कभी भी फ्री नहीं मिलेगी। अगर आप कभी भी उसका जो है पॉपुलेशन ग्रोथ चेक करेंगे, ठीक है, तो आपको वहाँ पे जो देखने को मिलेगा कि वो एटलीस्ट फोर्टी परसेंट कंज्यूम चल रही है एवरी टाइम। तो ऐसा इसलिए क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम भी खुद को एग्जीक्यूट करता रहता है। तो अब आप सोचिए ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर भी मल्टीपल छोटे छोटे प्रोग्राम्स होते हैं जो कि लगातार एग्जीक्यूट होते हैं। इन प्रोग्राम्स को जब एग्जीक्यूट किया जाता है तो वो प्रोग्राम छोटे छोटे पार्ट्स में एग्जीक्यूट होते हैं। इनमें से हर एक पार्ट को प्रोसेस बोला जाता है, यानी कि एक सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर के अंदर छोटे छोटे प्रोग्राम्स, उन प्रोग्राम्स के सब पार्ट्स होते हैं जिन्हें हम सब प्रोग्राम्स बोल सकते हैं। फिर उन सब प्रोग्राम्स के जो वापस पार्ट करके उन्हें एग्जीक्यूशन के लिए भेजा जाता है तो उसमें से एक पार्ट को एक प्रोसेस बोला जाता है। और ये प्रोसेस भी एक बार में एग्जीक्यूट नहीं होता, ये भी फिर से छोटी छोटी जॉब्स में वापस जो है बढ़ जाता है, देन ये एग्जीक्यूशन के लिए जाता है। तो सीपीयू की अगर हम बात करें या कंप्यूटर, जैसे हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है अगर हम इनकी बात करते हैं तो सबसे बड़ा इनका जो टास्क होता है वो ये कि मल्टीपल तरह के प्रोसेस जो कि अलग अलग प्रोग्राम्स में से निकल के आए हैं और ये प्रोग्राम अलग अलग सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशंस में से निकल के आए हैं, यानी इन शॉर्ट में कहना चाह रहा हूँ मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग की वजह से मल्टी प्रोग्रामिंग होती है, ठीक है, मल्टीपल प्रोग्राम चलते हैं, मल्टीपल प्रोग्राम की वजह से मल्टीपल प्रोसेसिंग होती है, ठीक है, और मल्टीपल प्रोसेस एक साथ चलने पर सभी प्रोसेस का आपस में सिंक्रोनाइज होकर के चलना जरूरी है ताकि सीपीयू पर लोड ना आए। तो ये है ऑल अबाउट Process Synchronization, ठीक है। अब हम इसे शुरू करते हैं। जब भी दो या दो से ज़्यादा प्रोसेस एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करते हुए एग्जीक्यूशन कंप्लीट करवाते हैं अपना, यानी कि दो या दो से ज़्यादा प्रोसेस आ गए, दोनों को ही सीपीयू भी चाहिए, दोनों को अलग अलग रिसोर्सेज भी चाहिए, तो ये दोनों जो है एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करते हुए अपने टाइम स्लॉट को जो है सेट करते हुए एक दूसरे के साथ में कंटिन्यूटी में दोनों एक साथ जो है एग्जीक्यूट हो रहे हैं, तो इसे बोला जाता है Process Synchronization, ठीक है। क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा ठीक है, और दोनों ही प्रोसेस, अगर सपोज दो प्रोसेस आ गए, दोनों ही अपनी अपनी प्रायोरिटी हायर करवाने में लग गए और पहले एग्जीक्यूशन के लिए जाने के अगर वो डिमांड करने लगे तो दोनों में से कोई भी प्रोसेस एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा। इसीलिए Process Synchronization बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। एक कोऑपरेटिव प्रोसेस जो होता है, ठीक है, ये दूसरे प्रोसेस के एग्जीक्यूशन को इफेक्ट तो करता है लेकिन उसके एग्जीक्यूशन को रोकता नहीं। यानी उसके एग्जीक्यूशन, एक प्रोग्राम जो है अगर वो कोऑपरेटिव प्रोसेस है, ठीक है, तो वो दूसरे प्रोसेस के एग्जीक्यूशन को थोड़ा सा डिले कर सकता है, पर उसे होल्ड या रोकेगा नहीं, यानी कि उसे रोकना या उसे कैंसिल नहीं होने देगा, बस उसे थोड़ा डिले से प्रोसेस कराएगा। कि सपोज जैसे एक प्रोसेस जो है वो पहले एक मिली सेकेंड में एग्जीक्यूट हो रहा था, अब दूसरा प्रोसेस भी आ गया, ठीक है, तो उसे भी एक मिली सेकेंड चाहिए, लेकिन दोनों में से पहले कौन जाएगा, तो क्या हुआ, हाफ हाफ मिली सेकेंड की साइकिल्स बन गई, टोटल मिला के चार साइकिल बन गई। तो पहले प्रोसेस पी वन चला गया, देन प्रोसेस पी टू आया, देन वापस प्रोसेस पी वन, देन वापस प्रोसेस पी टू। यहाँ पे दोनों जो है कोऑपरेट करके चले, दोनों ही दो मिली सेकेंड में एग्जीक्यूट हो गए, ठीक है। तो यही कहलाता है Process Synchronization. जब कोऑपरेटिव प्रोसेस एक दूसरे के साथ ऐसे कोऑपरेट होकर के जो है एक दूसरे के एग्जीक्यूशन को एग्जिस्टेंस में बनाए रखते हैं और अप्रोप्रिएट ऑर्डर को मेंटेन करते हैं, ठीक है। तो ये जो पूरा प्रोसीजर होता है जिसके अंदर ये जो हमारे कोऑपरेटिव प्रोसेस जो होते हैं, इनका जो एग्जीक्यूशन का जो ऑर्डर है उसे अप्रोप्रिएट फॉर्म में बनाए रखना ही Process Synchronization कहलाता है, ठीक है। अब अगर बात करें तो पहले एक बार Synchronization शुरू करने से पहले हम प्रोसेस को एक बार पढ़ लेते हैं। प्रोसेस जो होता है मैं आपको बता चुका हूँ क्या होता है, यहाँ पे मैं उसका आपको टाइप बता देता हूँ। Independent process and cooperative process. Independent process वो, ठीक है, जो कि दूसरे प्रोसेस के एग्जीक्यूशन को इम्पेक्ट नहीं करता, ठीक है, यानी कि जब कोई किसी प्रोसेस का एग्जीक्यूशन हो रहा है तो ये दूसरे प्रोसेस के एग्जीक्यूशन को इफेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। अब ऐसा तब होता है जब आपने प्रायोरिटी इस तरह से करी है जॉब्स की कि भाई एक बार में एक जॉब एग्जीक्यूट होगी तब तक दूसरे को वेट करना ही पड़ेगा, तो यहाँ पे हर एक इंडिपेंडेंट प्रोसेस हो गया, ठीक है। कोऑपरेटिव प्रोसेस में क्या होता है, इसके अंदर एक प्रोसेस जो है दूसरे प्रोसेस के एग्जीक्यूशन को जो है किसी न किसी तरह से अफेक्ट करता ही है या फिर किसी और प्रोसेस से अफेक्ट होगा, ठीक है। तो Process Synchronization प्रॉब्लम जो है ये कोऑपरेटिव प्रोसेस के मामले में जो आपको देखने को मिलती है, क्योंकि कोऑपरेटिव प्रोसेस में क्या होता है, रिसोर्स भी जो है शेयर किए जाते हैं, क्योंकि सीपीयू खुद एक रिसोर्स है, ठीक है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्या क्या होती है, दो प्रॉब्लम्स होती है, एक होती है race condition, एक होती है क्रिटिकल सेक्शन, ठीक है। पहले race condition में बताता हूँ। race condition का मतलब क्या होता है कि देखिए जब दो या दो से ज़्यादा प्रोसेस एक साथ एग्जीक्यूट होने के लिए आ जाते हैं, ठीक है, यहाँ पे मैंने वर्ड काम में लिया है थ्रेड। अब थ्रेड क्या होता है इसके ऊपर हम सेपरेट वीडियो बना चुके हैं। हकीकत में जब भी कोई प्रोसेस एग्जीक्यूशन के लिए जाता है सीपीयू के पास में, तो सीपीयू और उस प्रोसेस के बीच में थ्रेड क्रिएट हो जाता है, एक लिंक क्रिएट हो जाता है जिसके थ्रू सीपीयू उस प्रोसेस को एग्जीक्यूट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए थ्रेड वर्ड मैंने काम में लिया है। तो क्या होता है हकीकत में कि जब दो या दो से ज़्यादा प्रोसेस अगर एग्जीक्यूशन के लिए आ जाते हैं तो इनमें से हर एक प्रोसेस ये ट्राई करता है पहले उसका एग्जीक्यूशन हो, यानी उसका जो थ्रेड है सीपीयू के साथ में कोशिश ये करता है प्रोसेस के पहले उसके थ्रेड को रीड किया जाए, राइट किया जाए एंड प्रॉपर डिसीजन लेकर के उसको एग्जीक्यूट करवाया जाए, ठीक है। अब इसका इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है, अब अगर हर एक प्रोसेस यही चीज़ करेगा कि नहीं भाई पहले मेरी प्रायोरिटी रखो, पहले मुझे एग्जीक्यूट करो, पहले मुझे रिसोर्सेज जो है वो एलोकेट करो, तो यहाँ पे इन सारे प्रोसेसेस के बीच में एक race condition क्रिएट हो जाती है। हर प्रोसेस खुद को पहले एग्जीक्यूट करवाना चाहता है, ये हमारा कहलाता है race condition. एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। यहाँ पे क्या हुआ, सपोज जैसे process one, process two, process three, तीन प्रोसेस चल रहे हैं। आर वन जो है उसका अटेम्प्ट काउंट हुआ एंड then attempt को प्लस वन कर दिया गया, तो काउंट कितना हो गया आर वन, ठीक है। ये हो गया इसका एंट्री स्टेट। उसी टाइम पे आर वन का देखो काउंट चल रहा है और यहाँ पे are to का काउंट चल रहा है, ठीक है। अब क्या हुआ, आर वन का जो है ये एंट्री स्टेट है, देखिए ये आर प्रोसेस पी टू का जो एंट्री स्टेट है और प्रोसेस थ्री का जो है एंट्री स्टेट है। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो आर वन जो है, ठीक है, प्रोसेस पी वन के अंदर हम देखें तो आर वन जो है यहाँ पे टोटल मिला करके मतलब क्या बोलते हैं काउंट ये देखो फाइव दे रखा है, तो आर वन में से एक काउंट जो है उससे लेस है तो प्लस वन कर दो एंड then count को रिमेनिंग करके एंट्री स्टेट कर दो। अब यहाँ पे अगर काउंट करें बात करें तो यहाँ पे भी जो है जैसे यहाँ पे पहला काउंट हो गया तो बचे कितने आर वन में से पाँच आइटम में से चार आइटम बचे, तो ये चार पे चलेगा और ये तीन पे चलेगा, ठीक है। तो इस तरह से इनकी एंट्री स्टेट होगी। बाय डिफॉल्ट हम क्या मान सकते हैं, प्रोसेस पी वन जो है वो फर्स्ट अटेम्प्ट में जाएगा, पी टू जो है वो सेकंड अटेम्प्ट में और थर्ड अटेम्प्ट में, तो हर बार जो है आर वन की लिमिट कम होती जाएगी। अब are to की बात करें हम, ठीक है, फिर से are to जो है ये हमारा सेकंड जो है बता रहा है, कंडीशन बता रहा है कि यहाँ पे देखिए R two count, R two minus one count जो है are to, तो ये हमारा क्रिटिकल स्टेट हो गया यहाँ पे मिडिल स्टेट, जहाँ पे फिलहाल जो प्रोसेस है वो सारे रिसोर्सेज को एग्जीक्यूट करके चल रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम एक चीज नोटिस करी हो आपने तो यहाँ पे देखिए तीनों में ही जो है एक इक्वलिटी दे रखी है। कैसे, are to जो है लेस देन काउंट, are to जो है लेस देन काउंट यहाँ तक, ठीक है, आर वन जो है less than count, why R one, क्योंकि अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ देखिए are to की वैल्यू चालू हो गई है, ठीक है, यानी कि ये दोनों आर वन पे कंटिन्यूटी में चल रहे हैं, लेकिन लेकिन यहाँ पे are to दे दिया है, ठीक है, सेकंड रोल में इनको दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो स्टेट हमने यहाँ देखी थी वो यहाँ पे अब अप्लाई हो रही है बाद में, ठीक है। देन उसके बाद में फिलहाल तीनों ही अपने क्रिटिकल सेक्शन में चल रहे हैं। अब नीचे आते हैं, आउटपुट वैल्यू जो है दो रजिस्टर्स की, ठीक है, विदाउट race condition जो किसमें चाहिए R one is equal to five, actual value वापस आ गई, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें तो R one plus one, R one plus one हो गया, आर वन की value five plus one, count जो है वो लेस वन हो गया, यानी फिर से फोर पे आ गया। तो टोटल जो रेस आउटपुट रेस के साथ कितना हो गया सिक्स। अब ये R two A process P two किसके साथ रेस कर रहा है, वो प्रोसेस पी वन के साथ रेस कर रहा है, ठीक है, इसलिए इसकी वैल्यू तो जो है हमेशा इक्वल रही, ठीक है। देखिए मैं एक बार इसको आपको डायरेक्ट वैल्यू रख के बताता हूँ। आर वन की वैल्यू फाइव लेके चलते हैं, आर वन की वैल्यू कितनी होगी, लेस देन, अगर आर वन की वैल्यू काउंट से लेस देन है, ठीक है, तो आर वन प्लस वन कर दो, लेकिन यहाँ पे तो इक्वल जा रही है तो यहाँ पे प्लस वन कर दिया, ए प्लस वन नहीं हुआ डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएगा वैल्यू जो है आर वन रही फाइव रही। अब यहाँ पे are to minus one किया, ठीक है, are to की वैल्यू ये जो राउंड टू चल रहा है यहाँ पे, ठीक है, उसके अंदर से लेस करके तो काउंट की वैल्यू are to हो गई, तो यहाँ पे कोई race condition नहीं चल रही है, ठीक है, तो ये direct value as it is ने प्लॉट कर दी आर वन फाइव, ठीक है, यहाँ पे एग्जिट हो गया। लेकिन अगर हम प्रोसेस पी टू की बात करें तो ये प्रोसेस पी वन के साथ race condition में चल रहा है, जिस वजह से क्या हो रहा है यहाँ पे अगर हम देखें तो इसकी वैल्यू में इंक्रीमेंट हो गया है सिक्स। अब अगर हम इधर की तरफ देखें तो यहाँ पे अगर हम देखें क्रिटिकल सेक्शन में, ठीक है, कोई चेंजेस नहीं हुए, आर वन की वैल्यू फाइव ही चल रही, लेकिन यहाँ आकर के वैल्यू माइनस में चली गई वन, क्योंकि ये race condition में पीछे जा रहा है, दैट्स वाई इसका एक अटेम्प्ट लेस हो गया। तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो गई फोर, और तीनों ही एग्जिट स्टेट में आ गए। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो क्रिटिकल सेक्शन, ठीक है, देखिए क्रिटिकल सेक्शन को समझना काफ़ी आसान है, लोगों को बहुत टफ लगता है ये, इसको समझना काफ़ी आसान है। सपोज जैसे दो प्रोसेस आ गए, ठीक है, एग्जीक्यूट होने के लिए, सीपीयू फिलहाल एक प्रोसेस को एग्जीक्यूट कर रहा है। अब एक प्रोसेस P1 एग्जीक्यूट हो रहा है फिलहाल, प्रोसेस P2 वेट कर रहा है। अब प्रोसेस P2 को वही रिसोर्सेज चाहिए जो कि प्रोसेस P1 के पास है, ठीक है। अब जब तक प्रोसेस P1 उन्हें रिलीज नहीं करेगा उन रिसोर्सेज को, तब तक प्रोसेस P2 उन्हें एग्जीक्यूट नहीं कर सकता, उन्हें यूज नहीं कर सकता, और जब उन तक उन्हें यूज नहीं करेगा तब तक प्रोसेस P2 एग्जीक्यूशन के लिए नहीं जा सकता। तो यहाँ पे एक तरह से एक ऐसी कंडीशन क्रिएट हो गई कि P1 एग्जीक्यूट जब तक नहीं होगा P2 को वेट करना ही पड़ेगा। लेकिन मोस्ट ऑफ टाइम पे क्या होता है कि यहाँ पे क्रिटिकल सेक्शन क्रिएट हो जाता है, यानी कि एक प्रोसेस जो है वो दूसरे प्रोसेस को वेटिंग करवा रहा है, और जब तक उस फर्स्ट प्रोसेस की कंप्लीट एग्जीक्यूशन मतलब एग्जीक्यूशन जो है कंप्लीट नहीं होगी तब तक सेकंड प्रोसेस स्टार्ट नहीं हो पाएगा। अब जब तक सेकंड कंप्लीट नहीं होगा तो जो थर्ड आ रहा है वो भी नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, कंडीशन क्रिएट हो गई, सभी को वेट करना पड़ रहा है। अब ऐसी कंडीशन में कोई इमरजेंसी टास्क अगर एग्जीक्यूट होने के लिए आ गया है हायर प्रायोरिटी के साथ में, तब भी उसे भी वेट करना पड़ेगा। तो इस चीज़ को क्रिटिकल सेक्शन बोला जाता है, ठीक है। अब अगर हम चाहते हैं कि भाई क्रिटिकल सेक्शन को होने से रोका जाए तो तीन रिक्वायरमेंट जो होती है, मतलब मेनली जो रिक्वायरमेंट है तीन, इनको जो है हमें जो है रिमूव करना होता है। सबसे पहला होता है म्यूचुअल एक्सक्लूजन, ठीक है। अगर एक प्रोसेस जो है क्रिटिकल सेक्शन में एग्जीक्यूट हो रहा है तो कोई दूसरा प्रोसेस जो है उसे क्रिटिकल सेक्शन में अलाउड होने नहीं दिया जा सकता। यानी सिंपल सा है कि भाई ये जोन बना दिया है, जब तक P1 एग्जीक्यूट नहीं होगा P2 आप अंदर नहीं जा सकते, जब तक P1 सब रिसोर्सेज को फ्री नहीं कर देता, ठीक है। तो ये हो गया म्यूचुअल एक्सक्लूजन। सेकंड हमारा होता है प्रोग्रेस, ठीक है। अगर कोई भी प्रोसेस जो है जो क्रिटिकल सेक्शन में एग्जीक्यूट हो रहा है और दूसरे प्रोसेस वेट कर रहे हैं क्रिटिकल सेक्शन के बाहर की तरफ, तो खाली वही प्रोसेस जो कि एग्जीक्यूट नहीं हो रहे हैं उनके रिमाइंडर सेक्शन में, वही जो है आ, वही जो है वो ये डिसाइड करने में पार्टिसिपेट कर सकते हैं कि कौन क्रिटिकल सेक्शन में नेक्स्ट एंटर करेगा। इसको ऐसे समझिए कि P1, P2, P3 तीन प्रोसेस आ गए, P1 जो है वो एग्जीक्यूट हो रहा है, ठीक है, और P2 जो है उसका आधा पार्ट पहले एग्जीक्यूट हो चुका, आधा बचा हुआ है, और P3 बिल्कुल न्यू है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि P1 एग्जीक्यूट हो रहा है, अब नेक्स्ट कौन जाएगा, P2 का रिमेनिंग पार्ट या P3 खुद जाएगा। तो यहाँ पे डिसाइड कौन करेगा, ठीक है, वो जो है यानी कि P3 जो है वो ये डिसाइड करेगा नेक्स्ट कौन जाएगा, अभी P2 को जाने दो या मैं, मतलब P3 जो है वो एग्जीक्यूशन के लिए जाएगा। तो यहाँ पे एक्चुअली ये देखा जाता है कि रियलिटी में टाइम स्लॉट कम कौन यूज कर रहा है। अगर P2 का रिमाइंडर पार्ट कम टाइम स्लॉट यूज कर रहा है तो पहले उसे भेज दिया जाएगा, और अगर P3 जो है वो कम टाइम में एग्जीक्यूट हो रहा है तो पहले उसे भेज दिया जाएगा, ठीक है। अब बाउंडेड वेटिंग का मतलब क्या होता है कि सपोज जैसे दो प्रोसेस है P1 और P2। अब P1 जो है वो दो से तीन पार्ट में एग्जीक्यूट हो रहा है, यानी P1 के सपोज तीन पार्ट हो गए, तो पहले पहला पार्ट एग्जीक्यूट हो गया एंड then दो पार्ट बाहर वेट कर रहे हैं और फिर P2 execute होने के लिए जा रहा है, ठीक है। अब जितने में क्या हुआ कि P3 भी आ गया पीछे से, लेकिन यहाँ पे तो P1 के पहले से दो पार्ट वेटिंग है, तो सपोज P1 का दूसरा पार्ट वेटिंग होने के लिए चला गया, एग्जीक्यूट होने के लिए चला गया क्रिटिकल सेक्शन में, और P3 को भी, भी वेट करना पड़ रहा है। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि P1 की प्रायोरिटी हायर होती जा रही है हर बार, और हर बार उसी को जो है उसके रिमेनिंग पार्ट्स को एग्जीक्यूशन के लिए भेजा जा रहा है। तो इस चीज़ को रोकना बहुत जरूरी हो जाता है कि कोई भी प्रोसेस जो छोटे छोटे पार्ट्स में एग्जीक्यूट हो रहा है, ठीक है, वो कितनी बार अपने क्रिटिकल सेक्शन को एंटर कर सकता है, इस चीज़ के ऊपर बाउंड लगाया जाता है ताकि अदर प्रोसेसेस को ज़्यादा वेट ना करना पड़े। सपोज जैसे P3 आया ना, P3 को अगर बार बार वेट करना पड़ा, जितने पीछे से P4 P5 भी आ गए एंड then P1 ही बार बार जो है अपने रिमेनिंग सेक्शंस में जा जा करके एग्जीक्यूट हो रहा है, तो इससे इसका इम्पैक्ट बाकी सब प्रोसेसेस पे भी पड़ता है। तो इसीलिए ये जो है देखा जाता है कि कोई भी जो प्रोसेस जो है वो कितनी बार अपने क्रिटिकल सेक्शन में एंटर हो रहा है, इस चीज़ को बाउंड करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तो Process Synchronization जो है दो अप्रोचेस के थ्रू किया जाता है, software approach and hardware approach. Software approach की बात करें तो यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक एल्गोरिदम अप्रोच होती है जो कि डेटा के Synchronization को मेंटेन करने के काम में आती है, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे हम बुलियन फंक्शन एक्चुअली काम में ले रहे हैं, ट्रू या फॉल्स वाली कंडीशन पे, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ बता रखी है सॉफ्टवेयर अप्रोच में कि अप्रोच वन और अप्रोच टू जो थी, यानी कि अप्रोच वन और अप्रोच टू जो थी, यहाँ पे हमने क्या काम में लिया, यहाँ पे हमने दो जो प्रोसेस चल रहे हैं उनके लिए एक टेम्परेरी वेरिएबल, ठीक है, या फिर बुलियन वेरिएबल फ्लैग वैल्यू जो है हमने डेटा स्टोर करने के लिए काम में ली है। जब कंडीशन ट्रू होगी तो प्रोसेस जो है वो वेटिंग स्टेट में चला जाएगा, जिसे बिजी वेटिंग स्टेट बोलते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जितना भी जो क्रिटिकल सेक्शन रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है, वो पूरी तरह से फुलफिल नहीं होंगे, लेकिन सक्सेसफुली वो एक से दूसरे के बीच में, यानी कि एक क्रिटिकल सेक्शन में P1 जैसे अगर वेटिंग के लिए बाहर निकल जाएगा तो उसमें P2 का रिमेनिंग पार्ट एग्जीक्यूट होने के लिए आ जाएगा। ये चीज़ यहाँ बताई गई है। तो एक तो ये हो गया, यानी कि बुलियन फंक्शन या फिर एक टेम्परेरी वेरिएबल हम यूज कर लें, ठीक है। और दूसरा जो अप्रोच है सॉफ्टवेयर अप्रोच, उसको हम पीटरसन सॉल्यूशंस बोलते हैं, जो कि Synchronization के लिए बेस्ट रहता है। इसमें क्या होता है कि किसी भी क्रिटिकल सेक्शन के एंट्री सेक्शन पे जो है यहाँ पे दो वेरिएबल इस्तेमाल किए जाते हैं जो कि कंसिस्टेंसी को मेंटेन रखते हैं, जैसे कि फ्लैग बुलियन वेरिएबल या फिर टर्न वेरिएबल। इसके अंदर क्या होता है कि भाई ये दोनों ही अगर यहाँ पे इन दोनों कंडीशंस के अंदर की जो वैल्यू होती है, बुलियन वैल्यू जो होती है, ठीक है, या फ्लैग कंडीशन होती है, फ्लैग ऑन या ऑफ होता है, ठीक है, जिसे जीरो वन से डिनोट किया जाता है। तो ऐसी कंडीशन में ही जब सपोज जैसे कि बुलियन वेरिएबल की वैल्यू ट्रू होती है, ठीक है, तो जो है नेक्स्ट प्रोसेस जो एग्जीक्यूशन के लिए क्रिटिकल सेक्शन में एंटर हो पाता है, या फिर वो फ्लैग की वैल्यू अगर ऑन है अभी फिलहाल फ्लैग फ्लैग ऑन कंडीशन में है, तो ही जो है दूसरा प्रोसेस जो है वो क्रिटिकल सेक्शन में एंटर हो पाता है।
ठीक है। अब बात करते हैं हार्डवेयर अप्रोच की। हार्डवेयर अप्रोच जो होता है Synchronization का, इसमें लॉक और अनलॉक टेक्निक इस्तेमाल करी जाती है, ठीक है। लॉकिंग पार्ट जो होता है ये एंट्री सेक्शन के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, जहाँ पे सिर्फ एक प्रोसेस अलाउड होता है क्रिटिकल सेक्शन में एंटर होने के लिए। जब तक इसका एग्जीक्यूशन कंप्लीट नहीं होता, दूसरे प्रोसेस जो होते हैं, ठीक है, उनको एग्जिट सेक्शन तक, मतलब उनको या तो वेटिंग में डाला जाता है और नहीं तो अगर क्रिटिकल सेक्शन में एंटर हो भी जाते हैं तो उनको सीधा जो है एग्जिट सेक्शन में भेज दिया जाता है, ठीक है। और अनलॉक ऑपरेशन जो होता है तभी होता है कि जब प्रोसेस P1 या फिर जो भी प्रोसेस अभी एग्जीक्यूट हो रहा है क्रिटिकल सेक्शन में जो वो कंप्लीट हो जाए, देन उसके बाद में जो है क्रिटिकल सेक्शन को अनलॉक किया जाता है और उसके बाद में जो भी प्रोसेस आ रहा है उसे क्रिटिकल सेक्शन में अंदर जाने दिया जाता है। इस प्रोसेस को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि तीनों ही जो हमारी कंडीशन थी क्रिटिकल सेक्शन की ये सेटिस्फाई हो जाए, यानी कि ये तीनों कंडीशन, ठीक है। सो ये था video all about process synchronization in operating system. मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही।